इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे Canva के नए 16 AI फीचर्स के बारे में, कुछ नए टिप्स, कुछ नए ट्रिक्स, AI से रिलेटेड जो नई चीज़ें आई हैं, ChatGPT से रिलेटेड जो नई चीज़ें आई हैं उसके बारे में। हाय गाइस, मेरा नाम है Kripesh Adwani। यहाँ पर मैं डिजिटल टूल्स, AI, ChatGPT से रिलेटेड वीडियोस बनाता ही रहता हूँ। आज हम लोग बात करने वाले हैं Canva के कुछ नए फीचर्स के बारे में जो अभी आए हैं, इस साल आए हैं। रिसेंटली लास्ट मंथ ही Canva create करके एक इवेंट हुआ था जिसमें उन्होंने काफ़ी सारे नए फीचर्स को इंट्रोड्यूस किया था, मोस्टली वह बेस्ड ऑन AI। तो आज मैं उन नए फीचर्स के बारे में बात करूंगा, नई टिप्स, नए ट्रिक्स के बारे में सब कुछ मैं आज बताऊंगा। और अभी तक अगर आप लोगों ने Canva यूज़ नहीं किया या अगर आपको टिप्स नहीं पता है उसकी कि कैसे यूज़ करते, कुछ उसकी हिडन ट्रिक्स नहीं पता है, तो मैंने 2021 में एक वीडियो बनाया था, वो आज भी उतना ही रेलिवेंट है, वो सारे tips and tricks आज भी वर्क कर रहे हैं। तो अगर, अगर अभी तक नहीं देखा है आप लोगों ने तो make sure you check that out, वो आपको आई बटन पे मिल जाएगा। यहाँ पर मैं वो सारे टिप्स नहीं रिपीट करूँगा, वो सारे ट्रिक्स, वो सारे शॉर्टकट्स नहीं रिपीट करूँगा। ये एक टोटली न्यू वीडियो रहेगा फॉर 2023। जो नई चीज़ें आई हैं, जो नए फीचर्स आए हैं, सिर्फ मैं उसी के बारे में बात करूँगा आज के इस वीडियो में। मेरे पास यहाँ पर Canva Pro है, लेकिन मैक्सिमम जो भी मैं चीज़ें बताऊँगा वो Canva फ्री वर्जन पे भी वर्क करेगा। एंड अगर कुछ प्रो वाला रहेगा तो वो मैं स्पेसिफाई कर दूंगा कि this will work on Canva Pro only. So without any further wait, let's get started, let's jump on to the first tip. पहली टिप है यहाँ पे Magic Design को लेकर के। Canva यहाँ पर Magic Design ले आया है। तो Magic Design क्या है, बेसिकली यहाँ पर आप अपनी फोटो अपलोड करोगे एंड देन उसके बेसिस पर ये टेम्पलेट बना देगा। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे ऊपर जाना है, यहाँ पे लिख देना है जो भी आपको चाहिए। For example if I type here Twitter header, मैं बस ये टाइप करके इसको ऐसे क्लिक कर दूंगा ट्विटर हेडर, ठीक है। इसके बाद ये आ जाएगा try magic design, this one. I click insert media. यहाँ पर मुझे अपनी कोई भी फोटो अपलोड कर देनी है। For example let's say if I upload this one, यहाँ पर मैंने एक फ़ोटो अपलोड कर दिया एंड देन इस फोटो के बेसिस पर वो मुझे एक ऑटोमेटिकली ट्विटर हेडर यहाँ पे बना के दे देगा। ये रहा, this is magic design. Photo upload करो एंड देन उसके बेसिस पर आपको ऑटोमेटिकली उस फोटो के साथ में आपकी टेम्पलेट्स मिल जाएगी and then you can click this one और एडिट कर सकते हो, कस्टमाइज कर सकते हो। काफ़ी ईजी है, काफ़ी अच्छा है। और Magic Design का एक और भी यूज़ होता है, वो होता है प्रेजेंटेशन से। मुझे प्रेजेंटेशन के लिए काफ़ी अच्छा लगा है। प्रेजेंटेशन पे जाता हूँ मैं, क्रिएट अ प्रेजेंटेशन पे क्लिक कर देता हूँ एंड यहाँ पर टेम्पलेट्स पर आपको दिखेगा Magic Design। Magic Design पे क्लिक करता हूँ। यहाँ पर आप अपने प्रेजेंटेशन का टॉपिक डिस्क्राइब कर सकते हो। मैं यहाँ पर ट्राई एन एग्जाम्पल पे क्लिक करता हूँ कि pitch deck for my yoga home stay startup, ठीक है। I click enter and that's it. उसके बेसिस पर ये कंटेंट भी लिख देगा मुझे और एक टेम्पलेट भी बना के दे देगा। Wellness at your doors, target market, products and services. इतना ईजी हो गया है अब यहाँ पर प्रेजेंटेशंस बनाना। तो आपको ये बेसिक गाइडलाइंस दे देता है प्रेजेंटेशन बनाने के लिए। मेरे हिसाब से प्रेजेंटेशंस के लिए काफ़ी अच्छा फीचर लगा है मुझे। अगली टिप है Magic Eraser को लेकर के, जो अगेन Canva Create में ही लॉन्च किया गया है। तो जैसे ही आप लोग यहाँ पर अपनी फ़ोटो को सिलेक्ट करोगे, I click go to edit photos and then यहाँ पर Magic Eraser आपको दिख जाएगा। This is pro only feature, पिछला वाला फ्री में भी था लेकिन ये वाला सिर्फ प्रो में रहेगा। I click Magic Eraser And then magic eraser से क्या होगा कि वो उस पार्ट को ऑटोमेटिकली फिल कर देगा based on the surroundings. For example मुझे मान लो ये वाला जो टॉप का पार्ट है मुझे ये नहीं चाहिए, मुझे ये हटाना है, ठीक है। तो अब ये जो पार्ट है इसको ऑटोमेटिकली फिल कर दिया जाएगा बेस्ड अराउंड कि उसके सराउंड में क्या था। जैसे इसने ब्लू फिल कर दिया, अगेन यहाँ पर भी मैं इसको ऐसे कर देता हूँ। तो ये जो फीचर है मैं सिर्फ इसी फीचर के लिए फोटोशॉप मैक्सिमम यूज़ करता था। अब मुझे फोटोशॉप पे जाने की ज़रूरत ही नहीं है क्योंकि ये Canva इतने अच्छे तरीके से कर रहा है। आ, थोड़े इतना पावरफुल नहीं है अगेन फोटोशॉप जितना, लेकिन मेरे हिसाब से बहुत अच्छे तरीके से कर रहा है and I really love this. और प्रो में है but it is definitely worth it. Pro की बात करूं तो Canva प्रो आप लोग देख सकते हो, इसका रिव्यू भी मैंने किया है। नीचे आपको मेरा एफिलिएट लिंक मिल जाएगा जहां पर आपको थर्टी डे का ट्रायल भी मिल जाएगा। So if you want you can try it out. मैं तो प्रो ही यूज़ कर रहा हूँ काफ़ी टाइम से and I am really loving it. Third feature और टिप है यहाँ पर Magic Edit को लेकर के। This is also available in the free version, use magic edit. तो जैसे ये है, यहाँ पर मैं अगर इसको रिप्लेस करूँ तो मैं यहाँ पर बता सकता हूँ कि मुझे इसकी जगह पर क्या चाहिए। तो आई जस्ट सेलेक्ट दिस. अब मैं यहाँ पे डिफाइन कर सकता हूँ कि मुझे यहाँ पर क्या चाहिए। Continue, describe what do you want to generate. तो I will say standing red LED light, standing yellow LED light, ठीक है, generate. And then let's see, तो ये क्या करेगा, ये यहाँ पर इस इमेज को रिप्लेस कर देगा based on AI image, AI art. AI art क्या होता है इसके ऊपर मैंने वीडियो भी बनाया है, अगर आपने नहीं देखा तो अभी तो आपको मिल जाएगा वो मेरे आई बटन पे ऊपर कि AI art क्या होता है। तो ये उसने यहाँ पर मुझे कुछ इमेजेस जनरेट करके दी है। This looks good compare to the last one. ये भी अच्छा लग रहा है, अरे वाह, I am impressed. तो मेरे हिसाब से काफ़ी अच्छा है and it is available in free. Fourth Canva tip is to colour pop. वो कैसे करना है, यहाँ पे मैं जाऊँगा, एडिट फोटो पे क्लिक करूँगा, एडजस्ट पे जाऊँगा, यहाँ पे सिलेक्ट एरिया पे you can select foreground, whole image या फिर बैकग्राउंड। यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना है बैकग्राउंड, नीचे आ जाना है, वाइब्रेंसी मैं इसके यहाँ पे थोड़ी सी कम कर दूंगा एंड सैचुरेशन भी थोड़ा कम कर दूंगा। तो पीछे वाली फोटो मेरा ब्लैक एंड वाइट हो जाएगा एंड then जो मेरा मेन है, मेन फोटो है, मेन फोकस पॉइंट है, वो कलरफुल रहेगा। तो इससे कलर पॉप हो जाता है, काफ़ी अच्छा लगता है ये। You can definitely try this out. और मैं चाहूँ तो बैकग्राउंड को यहाँ पर शार्पनेस भी मैं उसकी थोड़ी सी कम कर सकता हूँ ताकि वो ब्लर वाला इफेक्ट आ जाए बैकग्राउंड के ऊपर। फिफ्थ जो इसका नया फीचर है वो है magic write and it is my most favourite feature. Magic write क्या है? मैजिक राइट Canva docs आ चुके हैं, जैसे कि गूगल डॉक्स होते हैं वैसे ही Canva ही डॉक्स, Canva के भी यहाँ पर डॉक्स आ चुके हैं। यहाँ पे मैं मैजिक राइट ट्राई करता हूँ, ट्राई मैजिक राइट पे हम लोग यहाँ पे क्लिक कर देंगे and this is Google, like Google Docs, जैसे कि गूगल डॉक्स होता है, यहाँ पे you can write hello time management tips, for for example मैं यहाँ पे लिख देता हूँ टाइम मैनेजमेंट टिप्स। इसके बाद ये जो प्लस साइन दिख रहा है मैं इस पर क्लिक करूँगा, ऐड मैजिक, एंड then यहाँ पर I can click on magic write. इसके बाद मैं लिख देता हूँ, मुझे बताओ आप blog outline on the topic Five best time management tips. तो ये ChatGPT इंटीग्रेट हो चुका है इसके अंदर। अब introduction, tip one, tip two, tip three, tip four, tip five, tip six, conclusion. तो बेसिकली यहाँ पे इसको ChatGPT की तरह आप लोग यूज़ कर सकते हो इसके अंदर ही। एंड अगर जैसे मुझे इसको इसको मैं सिलेक्ट करूँगा एंड आई क्लिक प्लस, इसके बाद मैं इसको एक्सपैंड कर सकता हूँ, रीराइट कर सकता हूँ। I click on expand text. Let's see, briefly explain the importance of time management. Time management is an essential skill, it helps you stay organized, reduces stress, blah blah blah. तो इस तरीके से आप लोग यहाँ पर काफ़ी कुछ अच्छा लिख सकते हो। और अगर मैं इसके फ्री प्रो के बारे में बात करूँ तो फ्री में यहाँ पर आपको 25 क्वेरीज मिलती है, Canva docs for 25 free queries, और Canva प्रो में अनलिमिटेड है। सिक्स टिप जो है वो है आउटलाइंस को लेकर के। अब यहाँ पर ड्रॉ का फीचर आ चुका है, आपको दिख रहा होगा लेफ्ट पे draw. You can just literally draw anything, mark anything. मेरे हिसाब से ये फीचर बहुत पहले आ जाना चाहिए था, लेकिन अभी रिसेंटली इसको लाया गया है एंड अच्छा है। इस वीडियो में I just cover some important features of Canva. अगर आपको और यहाँ पे tips and tricks जानने हैं तो उसका नीचे आर्टिकल आपको डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा। Make sure you read that out to know all the features of Canva. Seven tip is to translate your design in different languages. उसको करना काफ़ी ईजी हो गया है, उसका एक ऐप आ चुका है, ऐप्स पे जाना है, यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है, ट्रांसलेट पर आपको यहाँ पे सर्च कर देना है। मेरे में इसलिए नहीं बता रहा क्योंकि मैंने इसको रिसेंटली यूज़ किया था, तो यहाँ नीचे है मेरे पास, तो यहाँ पर मुझे ट्रांसलेट मिल जाएगा। बट अगर आप लोग पहली बार यूज़ कर रहे हो तो ऐप्स पे जाना है, देन यहाँ पे ट्रांसलेट सर्च करना है, यहाँ पर आ जाएगा। मैं यहाँ पे ट्रांसलेट पे जाता हूँ, मैंने क्या कहा, ऑटोमेटिकली डिटेक्ट कर लो, translate to, I will select Hindi and then okay and translate, that is it. ये यहाँ पर ट्रांसलेट हो चुका है पेज, इसने यहाँ पर पहला पेज कर दिया है। मैं यहाँ पे पेज टू को भी कर सकता हूँ translate, okay, this second page two, page two भी यहाँ पे ट्रांसलेट हो गया है। ट्रांसफॉर्मिंग स्पेस, एक आंतरिक सज्जकार का पोर्टफोलियो। मेरी हिंदी भी ख़राब है। ट्रांसलेट में अगर आप लोग प्रो यूज़र्स हो तो आपको 500 पेजेस पर मंथ मिल जाते हैं, फ्री यूज़र्स को यहाँ पे 50 पेजेस पर मंथ मिल जाता है। एट फीचर है यहाँ पे बीट सिंक का, कि आपने एक म्यूज़िक ऐड किया है, आपने एक वीडियो ऐड किया है, तो उस वीडियो को और म्यूज़िक को दोनों को जैसे ट्रांजिशन जहाँ पर हो रहा हो वहाँ पर बीट एडजस्ट हो जाए, कुछ इस हिसाब से यहाँ पे किया जा सकता है। तो बीट सिंक का यहाँ पर एक नया फीचर आया है, हम लोग इसको यहाँ पर ट्राई करके देखते हैं इनके सैम्पल वीडियो के साथ में ये कैसे वर्क करता है। जैसे ये वाला वीडियो है, इसमें अभी ये जो दिख रहा है ये अभी सिंक नहीं है प्रॉपरली, ट्रांजिशन के साथ सिंक नहीं है। तो मैं यहाँ पे इसको क्लिक करूँगा, I click beat sync and then यहाँ पर सिंक नाउ का आपको ऑप्शन दिख जाएगा। ये प्रो वर्जन के लिए है सिर्फ ये वाला फीचर। आई क्लिक दिस और ये जैसे आपने देखा होगा म्यूजिक थोड़ा एडजस्ट हो चुका है based upon the video. Video के ट्रांजिशंस में जहाँ जहाँ पे बीट है वहाँ पर म्यूजिक अब यहाँ पर एडजस्ट हो चुका है।
You call me a saint, but you know I'm a stranger. Always.
अच्छा फीचर है, लेकिन I still prefer offline video editors for some reason. अभी मुझे लगता है कि इसको थोड़ा और टाइम लगेगा अच्छे तरीके से डेवलप होने में, but it's the step in the right direction. Ninth feature is A I text to image. यहाँ पर AI art का आपको Canva के अंदर ही ऑप्शन मिल जाता है, कैसे यूज़ करना है इसको। तो मैं यहाँ पर कोई भी हमारी थीम सेलेक्ट कर लेता हूँ। I click add page, then apps पे जाना है। ऐप्स में you can go this text to image का यहाँ पर आपको ऑप्शन दिख जाएगा। यहाँ पर आपको ट्राई एन एग्जांपल पे मैं भी क्लिक कर देता हूँ। A panda eating bamboo in a tropical forest. कैसा चाहिए मुझे? चाहिए थोड़ा सा फिल्मिक स्टाइल का, square landscape portrait. I select portrait, I click create your image and then यहाँ पर इमेजेस आ जाएंगी। AI art क्या होता है नहीं पता है तो देख लो, आई बटन पे एक वीडियो बनाया है मैंने, उसमें AI art का पूरा एक्सप्लेन किया है। And it is free for all the users, free version pro version दोनों में चल जाएगा। और यहाँ पर ये मेरी Canva इमेज बनना आ गई, आ चुकी है। इस पर एक बार ये पूरा लोड हो जाए देन आई कैन क्लिक और ये यहाँ पर इंसर्ट हो जाएगी। मेरे हिसाब से इमेज अच्छी है यहाँ पर, it is decent, not the best, Midjourney के लेवल की नहीं है, बट स्टिल फ्री में मेरे हिसाब से अच्छा है। Most for most people, for beginners you can use this one. And compare to last month, last month it was giving some horrible pics, but this time थोड़ी अच्छी ये फोटोज़ दे रहा है। टेंथ फीचर जो आया है वो आया रिप्लेस डिज़ाइंस का, कि अब कोई भी अगर एलिमेंट मैंने कहीं पर भी यूज़ किया होगा अपनी इमेजेस पे, तो मैं सारी इमेजेस पे वो एलिमेंट को एक साथ रिप्लेस कर सकता हूँ। फॉर एग्जांपल ये जो लोगो है, अगर मैंने इस लोगो को कहीं और पे यूज़ किया है तो I can replace this logo with the new one. मुझे यहाँ पे क्लिक करना है, I I select replace across designs. ये सर्च करेगा किस किस डिज़ाइंस पे इसका यहाँ पर यूज़ किया गया है। जैसे मुझे बता रहा है कि इस डिज़ाइन पे किया है, इस डिज़ाइन पे किया है, तो I just select and then I click continue. इसके बाद मुझसे पूछेगा कि कौन सी इमेज से मुझे इसको रिप्लेस करना है। जैसे यहाँ पर ये ब्लू वाला है तो उसी रेजोल्यूशन की मुझे दूसरी इमेज डालनी पड़ेगी। तो उसी रेजोल्यूशन में मैंने जो दूसरी इमेज डाली है वो है वाइट वाली। तो जैसे ही मैं यहाँ पे वाइट पे क्लिक करूँगा, प्रीव्यू करूँगा, तो उसके बाद जिस जिसने यहाँ पर यूज़ करी थी मेरी ब्लू वाली इमेज वो रिप्लेस हो जाएगी वाइट वाली इमेज से। मेरे हिसाब से अच्छा फीचर है for those who use brand logos in their design. एक ही बार में आप सारे अपने लोगोज को अपडेट कर सकते हो। इलेवेंथ फीचर है यहाँ पे लेयर्स का। फाइनली इट इज़ पॉसिबल कि यहाँ पर लेयर्स आ चुकी है। जैसे ये वाली हमारी डिज़ाइन है, तो I click go to position, position, then ये रही लेयर्स। जैसे आपको फोटोशॉप में लेयर मिलती है, फाइनली यहाँ पे लेयर्स आ चुकी है। कभी कभार यहाँ पे सिलेक्ट नहीं होती, जैसे मुझे बैकग्राउंड सिलेक्ट करना था लेकिन ये सिलेक्ट हो गया, तो अब now I can select this. मैं ऊपर नीचे कर सकता हूँ डिपेंडिंग कि मुझे कैसे डिज़ाइन चाहिए। तो मेरे हिसाब से अगेन ये बहुत पहले आ जाना चाहिए था, बट अच्छी बात है आ गया है। It is a big relief for me. Twelfth tip है यहाँ पे गाइड्स को लेकर के। If you are a professional designer तो गाइड्स एक ऐसी चीज़ होती है जो हम लोग फोटोशॉप में रेगुलरली यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे आपको फाइल पे जाना है, इसके बाद view settings and then add guides, तो ये आपकी यहाँ पर गाइड्स आ जाएंगी। इसके बाद यू कैन सिलेक्ट हियर कि आपको किस तरह से यहाँ पे गाइड चाहिए, छः कॉलम में चाहिए, थ्री बाई थ्री की ग्रिड चाहिए या कस्टम बनाना है, तो वो सब यहाँ पर आपको मिल जाएगा। नाउ गाइड्स यहाँ पर यूजुअली ऐसे फ्रीली रिमूव हो जाती है, तो इसको यहाँ पे लॉक करने के लिए आपको जाना है फाइल पे, view settings and then lock guides. इसके बाद यहाँ पे गाइड को सिलेक्ट नहीं करेगा, ये सिर्फ डायरेक्टली इमेज को ही सिलेक्ट करेगा and then you can set जहाँ पर भी आपको इसको सेट करना है। थर्टीन जो टिप है वो है एनिमेशन को क्रिएट करने के लिए। उसके लिए यहाँ पर आपको किसी भी लोगो को, आइकन को आप लोग यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हो एंड देन आपको यहाँ पर ऊपर एनिमेट का ऑप्शन मिल जाएगा, एनिमेट, एंड देन यहाँ पर क्रिएट एन एनिमेशन, ठीक है, कस्टम एनिमेशन इसको आप लोग बना सकते हो। तो जैसे ये है, मैं चाहता हूँ कि ये इस तरीके से एनिमेट हो जाए। That's how it works, done. मेरा एनिमेशन यहाँ पर रेडी हो चुका है। कस्टम पाथ मैं इसका यहाँ पे बना चुका हूँ, ये रहा मेरा कस्टम पाथ। मैं यहाँ पे स्मूथ कर सकता हूँ इसको कि वो धीरे धीरे जाए, स्टेडी कर सकता हूँ कि वो एक ही उसमें एक ही स्पीड में जाए, जैसे स्टेडी, स्मूथ में वो थोड़ा सा धीरे धीरे जाएगा। स्पीड बढ़ा सकता हूँ, ओरिएंट एलिमेंट टू पाथ, ये सारे मेरे पास ऑप्शन है। तो custom animation is good I think. अगर आप लोग एनिमेटेड इमेजेस या फिर प्रेजेंटेशंस वगैरह बना रहे हो तो कस्टम एलिमेंट्स का यूज़ कर सकते हो। For example I select flying bird, यहाँ पर मेरी फ्लाइंग बर्ड आ गई, ये रही मेरी बर्ड। मैं चाहता हूँ ये थोड़ा सा आराम से घूमे, तो मैं इसको ऐसे सिलेक्ट कर लूँगा। I will go to animate, create an animation, ठीक है, ऐसे उड़ाएंगे हम लोग इसको। तो if you are creating a video और एन एनिमेटेड प्रेजेंटेशन, तो कुछ इस तरीके से आप लोग कर सकते हो। बड़ी ही ड्रंक बर्ड लग रही है मेरी। <laughs> ठीक है, you can you you guys can do it better I think, आप लोग ज़्यादा क्रिएटिव हो। और क्रिएट एनिमेशन वाला फीचर फ्री वर्जन में अवेलेबल है। फोर्टीन्थ है यहाँ पर ब्रांड हब को लेकर के। जैसे मैं यहाँ पे ब्रांड हब पे जाता हूँ, ब्रांड किट पे जाता हूँ, अब ये ब्रांड हब के नाम से हो गया है, तो ये शेयर करने के लिए ईजी हो गया, मैं पूरा किट शेयर कर सकता हूँ अब। एंड यहाँ पर नीचे you have more options for graphics, photos and icons. तो लेट्स से अगर मैं यहाँ पे थंबनेल्स बनाता हूँ अपने, तो मैं यहाँ पे सारे फोटोज़ में अपने थंबनेल्स डाल सकता हूँ, मैं अपनी पीएनजीज डाल सकता हूँ, मैं फ्रीक्वेंटली यूज ग्राफिक्स डाल सकता हूँ, मैं आइकन्स डाल सकता हूँ एंड देन ये पूरा मैं ब्रांड किट शेयर कर सकता हूँ। एंड इस ब्रांड किट को काफ़ी इजीली एक्सेस किया जा सकता है। यहाँ पर मैं जाता हूँ and then I will go to brand hub और यहाँ पर वो सब ऑप्शंस मिल जाते हैं। तो जो भी आपके फ्रीक्वेंटली एक्सेस वाली चीज़ें हैं वो आपको ब्रांड हब पे मिल जाएंगी। ब्रांड हब यहाँ पर प्रो फीचर है। फिफ्टीन टिप है यहाँ पे ग्रेडियंट को लेकर के। ग्रेडियंट भी अब यहाँ पर आ चुके हैं। You can just select the background, colour पे जाना है, यहाँ पर आपको न्यू पे सिलेक्ट करना है, add a new colour and then gradient. पहले ग्रेडियंट का ऑप्शन नहीं था, अब ये ग्रेडियंट का ऑप्शन आ चुका है। You can select the colours, आपको किस तरह के कलर चाहिए एंड देन डिफरेंट वेरिएशंस वो हमें बता देता है।
एक किस तरह के यहाँ पर स्टाइल हो सकता है। ये सेम चीज़ आपको यहाँ पे शेप्स पे भी मिल जाएंगे। I will go to elements, I will go to lines and shapes, ये रहा मेरा शेप, मैं इसको सिलेक्ट करता हूँ। I will go here, I will go add colour, gradient and then ये मेरे ग्रेडियंट्स आ गए। 16 टिप है एक यहाँ पर अनाउंसमेंट को लेकर के जो रिसेंटली Canva ने किया था, अगेन Canva Create पर ही ये हुआ था, वो है कि Canva और मोनोटाइप में यहाँ पे पार्टनरशिप हो चुकी है। तो मोनोटाइप के जितने भी फॉन्ट्स थे वो अब आपको सब यहाँ पर Canva पे अवेलेबल मिल जाएंगे। तो मोनोटाइप की अगर फॉन्ट कलेक्शन की बात करूँ तो वो काफ़ी अच्छा है। Northwell is one of their popular fonts, Helvetica is one of their popular fonts. ये सब पहले अवेलेबल नहीं थे, these are paid fonts, ये Canva पे अवेलेबल नहीं थे। तो if you design a lot on Canva तो ये फॉन्ट्स आपको पता होने चाहिए। इस पेज का लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगा, तो you can just come here and then explore कि कौन सा फॉन्ट दिखता है। मेरा जो फेवरेट है दैट इज़ हेल्वेटिका नॉर्थवेल, वो भी मुझे अच्छा लगता है। ये जितने भी फॉन्ट्स हैं मोस्टली आपको प्रो वर्जन पे ही देखने को मिलेंगे, but I think Helvetica is available for free. Let's check that out. तो मैं यहाँ पे टेक्स्ट पे चले आता हूँ, आई विल सेलेक्ट दिस हेल्वेटिका, ठीक है। हेल्वेटिका के बहुत सारे वर्जन यहाँ पे प्रो पर है, सिर्फ हेल्वेटिका वर्ल्ड ही फ्री में अवेलेबल है, बाकी सारे प्रो पर है। सो ये थे कुछ नए tips and tricks for 2023, कुछ नए फीचर्स, कुछ AI के फीचर्स। जो मुझे इसमें सबसे अच्छा लगा है वो है मैजिक राइट का, one of the best I think in Canva. काफ़ी अच्छे तरीके से इंटीग्रेट भी किया है और काफ़ी विजुअल भी है ये। और मैजिक इरेज का फीचर मुझे काफ़ी अच्छा लगा है और जो लेयर्स आई हैं वो मुझे काफ़ी अच्छा लगा है। And do let me know कि आपको यहाँ पे कौन सा फीचर अच्छा लगा है, आप लोग कौन सा फीचर यहाँ पे यूज़ करने वाले हो। फॉन्ट्स का जो था, नए जो फॉन्ट्स आए हैं वो भी मुझे काफ़ी अच्छे लगे हैं। प्रो वर्जन नहीं है तो I definitely think it is worth it. And Photoshop को काफ़ी अच्छी तरीके से टक्कर दे रहा है। मैंने फोटोशॉप ऑलमोस्ट यहाँ पर कंप्लीटली यूज़ करना बंद कर दिया है। I am mostly dependent on Canva Pro only as of now. So do let me know आप लोगों के ओपिनियंस एंड कौन सी टिप आपको सबसे अच्छी लगी। Do let me know that in the comment sections. So that's all for this one. Video अच्छा लगा हो तो थम्स अप दे दीजिएगा and I will see you guys in the next one. Good bye.